Hello everyone, welcome to Study Extraordinary. हमारे पिछले वीडियोस में हमने डिस्कस करा था Integers के बारे में, उससे रिलेटेड कंसेप्ट और जो भी ऑपरेशंस हम Integers के ऊपर परफॉर्म कर सकते हैं उनको हमने डिस्कस करा था। तो आज के वीडियो में उन्हीं कंसेप्ट के बेसिस पर हम Word Problems करेंगे, क्योंकि इससे पहले वाले वीडियो में हमने concept builder problems कर ली हैं। तो I hope कि आपको साइन कैसे लगाते हैं और कहाँ पे एडिशन करना है, कहाँ पे सब्ट्रैक्शन करना है, इस चीज़ को आपने अपने दिमाग में क्लियरली सेटअप कर लिया होगा। तो चलिए फर्स्ट वर्ड प्रॉब्लम के साथ हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। A car travelled 60 kilometre to the north and then 90 kilometre to the south. How far is the car from the initial point? तो यहाँ पर हमें एक कार दे रखी है, हम एक थोड़ा डायग्रामेटिकली इसको रिप्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं तो शायद आपको ज़्यादा क्लियर होगा। तो हमारे जो साइन सिस्टम होता है उसमें ये होता है नॉर्थ, ये होता है साउथ, ये होगा वेस्ट और ये होगा आपका ईस्ट। Let us suppose कि ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट है इन दोनों लाइंस का, यहाँ पर हमारी कार थी, ठीक है। तो अब कार हमारी 60 किलोमीटर्स गई है नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ, तो सपोज यहाँ तक हमारी कार गई, ये हो गया 60 kilometres, okay. Then 90 kilometres to the south. अब यहाँ पे पहुंचने के बाद साउथ डायरेक्शन में कार हमारी 90 किलोमीटर्स नीचे की तरफ आ गई। तो अब हमें बताना है how far is the car from the initial point. Initial point मतलब जिस पॉइंट से हमने स्टार्ट करा था उस पॉइंट से हमारी कार अब कितनी दूर है। तो अगर आप इसको अपने प्लस और माइनस के हिसाब से सोच के देखो तो जैसे कि हमने सी लेवल वाले क्वेश्चंस में देखा था कि सी लेवल के ऊपर जो होता है वो हमारा पॉजिटिव होता है और सी लेवल के नीचे जो होता है वो हमारा नेगेटिव होता है। उसी तरीके से हम इसको सोच के देखें तो अगर हम towards the north direction positive मान लें कि कार अगर नॉर्थ की तरफ जा रही है तो हम उसे पॉजिटिव साइन मानेंगे, तो साउथ की तरफ जाना हमारा नेगेटिव साइन हो जाएगा, क्योंकि बिल्कुल नीचे है ना उसके, बिल्कुल ऑपोजिट है साउथ नॉर्थ के, तो इसलिए वहां पे नेगेटिव साइन आ जाएगा। आप उल्टा भी मान सकते हो क्योंकि यहाँ पे तो हमें डायरेक्शन स्टेट करनी है, यहाँ पे हमें साइन नहीं स्टेट करना, लेकिन जब आप सॉल्व करोगे क्वेश्चन को तो आपको ऑपोजिट साइन दोनों नंबर्स का लेना पड़ेगा, तभी आपका आंसर ठीक आएगा। ओके, तो मैं यहाँ पे टुवर्ड्स द नॉर्थ ले रही हूँ पॉजिटिव और साउथ की तरफ मैं ले रही हूँ नेगेटिव साइन, ठीक है। तो अब हमें सबसे पहले प्लस सिक्सटी किलोमीटर हमारी कार गई, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट उसमें क्या ऐड करा हमने, 90 किलोमीटर साउथ की तरफ गई, तो प्लस माइनस 90, क्योंकि नीचे की तरफ गई तो हमने माइनस का साइन लगा दिया यहाँ पर। तो अब हम इसको हमारा सॉल्व कैसे करें, हमने पहले में रूल पढ़ा हुआ है कि अगर यहाँ पर हमारे दोनों नंबर्स का साइन जो होता है वो डिफरेंट होता है तो हम सब्ट्रैक्शन को परफॉर्म करते हैं और बड़े वाले नंबर का साइन हम आंसर में लगा देते हैं। तो सिक्स नाइन्टी में से आप रफ में 90 में से 60 माइनस करो तो क्या आएगा आपके पास, 30 आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पे हमने लिख दिया 30। और अब बड़ा नंबर क्या है यहाँ पे, 90 बड़ा है या 60? 90 बड़ा है और 90 का साइन क्या है, नेगेटिव। तो हमारा फाइनल आंसर हो गया माइनस थर्टी। अब यहाँ पे हमने माइनस साइन क्या लिया था, साउथ डायरेक्शन के लिए, तो आंसर होगा 30 किलोमीटर्स इन साउथ, मतलब जहाँ से हमने स्टार्ट करा था उससे साउथ डायरेक्शन में हम 30 किलोमीटर्स नीचे हैं। ओके, चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। The sum of two integers is minus thirteen. If one of them is 8, then find the other number. तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा 8 प्लस एक्स। एक्स की जगह हम कुछ भी ले सकते हैं, A, B, C, D, E, कुछ भी, लेकिन इन जनरल हम मैथ्स में एक्स ही कंसिडर करते हैं। तो इक्वल टू, और क्वेश्चन में हमें सम जो है वो गिवन है माइनस का 13, तो यहाँ पे हमने माइनस थर्टीन लिख दिया। अब अगर हमें किसी भी सम में से, मतलब कोई दो नंबर्स को आपने जोड़ रखा है, उसमें से आपको एक नंबर गिवन है और दूसरा निकालना है, तो क्या करते हो आप, सम क्योंकि बड़ा होता है सम, तो सम में से हम माइनस कर देंगे जो एक नंबर हमें गिवन है। तो यहाँ पर भी हमें वही करना है, हमें माइनस थर्टीन में से हमें माइनस करना पड़ेगा 8 को। अब यहाँ पर जो हमारा 8 है इसमें इसको सब्ट्रैक्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर अब सेकंड नंबर का हम ले लेंगे एडिटिव इनवर्स और उसको ऐड कर देंगे हमारे फर्स्ट नंबर में। तो माइनस थर्टीन में आपको ऐड करना है 8 का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, एडिटिव इनवर्स मतलब साइन को बदल दो, तो 8 यहाँ पे प्लस का है तो एडिटिव इनवर्स लेके माइनस का हो जाएगा। अब हमारा सिंपल एडिशन लग गया, ये तो Integers का एडिशन में क्या होता है, इन दोनों नंबर्स को ऐड कर लो, ऐड करके क्या आएगा आपका 21, और जो साइन बड़े नंबर का होगा यानी 13 का, मतलब दोनों का वैसे तो इसमें सेम ही है पर बड़े नंबर का जो भी साइन होता है वो हमारा आंसर में आ जाएगा। तो आंसर हो जाएगा हमारा minus twenty one. Coming to the question number 3, a man bought some pens for rupees 30 and some books for rupees 90. The next day he again bought some pens for rupees 25. Later he sold all the pens for rupees 20 and the books for rupees 70. Find his gain or loss.
अब ये इतनी बड़ी कहानी देख के प्लीज कंफ्यूज मत होना और कहानी में मत खो जाना, थोड़ा जरा अंडरलाइंड वैल्यूज की तरफ ध्यान देना और बाकी तो मैं आपको समझा ही रही हूँ। तो यहाँ पे ये आदमी दो दिन गया है शॉप पर सामान खरीदने। तो फर्स्ट डे इसने क्या-क्या बाय करा है। फर्स्ट डे उसने पेन्स लिए हैं फॉर रुपीज थर्टी एंड उसने बुक्स भी लिए हैं for rupees ninety. Okay, now second day उसने सिर्फ पेन्स लिए हैं for rupees twenty five. Okay, and then on the third day उसने सेल कर दिया है ये। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि उसने कितने कितने रुपीस के ये लिए, टोटल अमाउंट हमारा क्या हो रहा है। तो टोटल हमारा पेन्स का क्या हो जाएगा, इन दोनों को आप ऐड कर दोगे तो it will be fifty five rupees. Fifty five rupees के उसने पेन्स खरीदे and books will be rupees ninety. Ninety rupees की उसने बुक्स खरीदी है। लेटर ही सोल्ड, अब उसने सेल करे हैं पेन्स रुपीज ट्वेंटी के लिए, तो फिफ्टी फाइव में उसने खरीदे हैं एंड ट्वेंटी रुपीज में उसने सेल कर दिए हैं। ओके, एंड बुक्स उसने नाइन्टी रुपीज में खरीदी हैं एंड सेवेंटी रुपीज में सेल कर दिए हैं। तो अब आपको बताना है कि गेन हुआ है या उससे लॉस। अब आप लॉजिकली नॉर्मली देखोगे तो आपको पता ही चल रहा है कि लॉस हुआ है। क्यों हुआ है? क्योंकि हमने खरीदा तो ज्यादा में है, बेचा कम में है, तो क्या हुआ है, पैसा हमारे पास से गया है और जब भी हमारे पास से कुछ जाता है तो हमें लॉस होता है। पर हमें क्वेश्चन में वैल्यू भी निकालनी है कि कितने अमाउंट का लॉस हुआ है। तो यहाँ पर अब हमें गेन या लॉस क्या है ये निकालने के लिए जिस प्राइस में हमने सेल किया होता है उस प्राइस में से जो हमारा कॉस्ट, मतलब जितने का हमने खरीदा होता है वो हम माइनस करते हैं। तो हम हमने सेल यहाँ पे पेन्स का हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे। तो पेन्स हमने ट्वेंटी रुपीज में सेल करे हैं और फिफ्टी फाइव रुपीज में हमने ये बाय करे थे। तो इसको अगर आप सब्ट्रैक्शन परफॉर्म करोगे तो कैसे करोगे, पता ही है आपको Integers का सब्ट्रैक्शन डिफरेंट साइन का है। यहाँ पे सेकंड नंबर का क्या ले लेंगे हम, एडिटिव इनवर्स। तो ट्वेंटी और उसको ऐड करना है यहाँ पे माइनस फिफ्टी फाइव। सिंपल एडिशन हो गया। अब ये डिफरेंट साइन है, माइनस कर दो अलग से एंड बड़े नंबर का साइन हम लगा देंगे, तो आंसर आ जाएगा हमारा माइनस थर्टी फाइव। अब जैसे ही यहाँ पे हमें माइनस का साइन दिख गया, मतलब हमें पता चल गया कि लॉस है क्योंकि हमारे पास से कुछ जा रहा है। ओके, तो ये वैल्यूज तो हमारे पेन्स के आ गई। और अब हम बुक्स के लिए अगर देखेंगे तो बुक्स में क्या हुआ है, बुक्स में हमने सेवेंटी रुपीज में सेल करा है और हमने बाय करा था 90 रुपीज में। फिर से इसी तरीके से आप सब्ट्रैक्शन परफॉर्म करोगे तो क्या आएगा आपका माइनस ट्वेंटी, मतलब बुक्स में भी हमें लॉस हुआ है और पेन्स में भी हमें लॉस हुआ है क्योंकि दोनों में हमारा नेगेटिव साइन था। तो टोटल हमें कितना लॉस हुआ है, तो माइनस ट्वेंटी को आप ऐड कर दोगे माइनस थर्टी फाइव में। एडिशन फिर से नॉर्मल आप करोगे, फिर उसके बाद साइन आप लगा दोगे नेगेटिव का क्योंकि दोनों नंबर्स का नेगेटिव साइन है, तो आपका आंसर आ जाएगा माइनस फिफ्टी फाइव रुपीज, मतलब फिफ्टी फाइव रुपीज का लॉस हुआ है यहाँ पे मैन को अपना सामान बेचने के बाद। Okay, coming to question number 4. On a day in Srinagar the temperature at 8 PM is 1 degree Celsius, but on the same day the temperatures drop to minus 4 degree Celsius at the midnight. By how much degrees did they fall? अब यहाँ पर आपको दो डिफरेंट टाइम के टेम्परेचर्स गिवन है। हमें दे रखा है 8 पीएम पे हमारा टेम्परेचर था 1 degree Celsius and on the same day midnight पे यानी 12 एएम पे हमारे टेम्परेचर्स दे रखे हैं माइनस फोर डिग्री सेल्सियस। अब हमसे पूछा है कि how much degree did they fall, मतलब कितने कम हो गए। ठीक है, अब यहाँ पर कितने जहाँ पे भी पूछते हैं, जब यहाँ पे हमें डिफरेंस पूछा है, यहाँ पे हमसे ये नहीं पूछा है कि फॉल हुआ है या गेन हुआ है। तो जो मैंने आपको एक मॉड ऑपरेशन बताया था ना कि इसके बीच में जो भी आंसर आप रखो वो हमेशा पॉजिटिव ही आता है, तो वो ऑपरेशन का यूज हमें यहाँ पे करना होगा। साइन को हम यहाँ पर इतना ध्यान नहीं देंगे। ओके, तो अब यहाँ पर हमारा फाइनल टेम्परेचर, बाद का टेम्परेचर क्या था, 12 पीएम का टेम्परेचर है माइनस फोर डिग्रीज। ओके, तो माइनस फोर हो गया और हमारा जो पहले का टेम्परेचर था वो है हमारा 1 डिग्री, तो 1 डिग्री को माइनस फोर डिग्री में से हम माइनस कर देंगे टू नो द डिफरेंस कि उनके बीच में कितना गैप है या कितना चेंज आया। और क्योंकि हमें यहाँ पे साइन से कोई फर्क नहीं पड़ता तो हम इस वैल्यू को हमारे मॉड के अंदर डाल देंगे, तो ये आ जाएगी हमारी माइनस फाइव। और क्योंकि यहाँ पे मॉड लगा हुआ है तो आपके बाहर तो सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू आएगी, तो मतलब 5 डिग्री सेल्सियस का यहाँ पे चेंज आया है श्रीनगर में टेम्परेचर में। Okay, now coming to question number 5, a shopkeeper gains rupees 1 on each pen.
वन रुपी का गेन होता है एक पेन के ऊपर एंड लूजेस फोर्टी पैसे ऑन ईच पेंसिल, और एक पेंसिल के ऊपर फोर्टी पैसे का लॉस होता है। He sells forty five pens and some pencils. यहाँ पे कितने पेन उसने सेल करे? फोर्टी फाइव, एक गिवन है, बट पेंसिल्स कितनी सेल करी ये हमें नहीं गिवन है। After which he loses rupees five in all, मतलब टोटल दोनों चीजों को बेच के जो टोटल उसका आया है आंसर वो है loss, and that is five rupees का loss. How many pens did he sell? हमसे ये पूछा है, पेन्स तो सॉरी गिवन है यहाँ पे, how many pencils did he sell, ये हमसे पूछा है क्वेश्चन में। तो सबसे पहले थोड़ा क्वेश्चन को प्रोसेस करने की कोशिश करो क्योंकि बहुत सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है। तो सबसे पहले हम देखते हैं पेन के ऊपर हमें क्या मिलता है, रुपीज वन का प्रॉफिट, ठीक है। एंड पेंसिल के ऊपर हमें मिलता है फोर्टी पैसे। फोर्टी पैसे को आप कन्वर्ट करोगे रुपीज में तो हंड्रेड से डिवाइड कर दोगे। ये तो हमने पढ़ा ही है कि वन रुपी में हंड्रेड पैसे होते हैं, तो फोर फोर्टी पैसे को आपको कन्वर्ट करने के लिए उसे डिवाइड करना होगा हंड्रेड से, ओके। तो ये फोर्टी अपॉन हंड्रेड रुपीज का लॉस होता है उससे एक पेंसिल के ऊपर, ओके। ही सेल्स फोर्टी फाइव पेन्स। अब यहाँ पे उसने फोर्टी फाइव पेन सेल करे हैं, तो टोटल हमारे पेन्स में क्या होगा उसे फोर्टी फाइव इंटू, क्योंकि यहाँ पे वन रुपीज का प्रॉफिट हो रहा था हर पेन के ऊपर, इंटू वन, मतलब फोर्टी फाइव रुपीज का उसे प्रॉफिट हो रहा है इन टोटल। यहाँ पर पेन्स के केस में, खाली यहाँ पे हम पेन्स का डिस्कस कर रहे हैं। पेंसिल्स हमें पता नहीं है कितनी उसने सेल की है, तो हमने लेट कर लिया कि उसने एक्स पेंसिल्स को बेचा है। हमने पहले भी बताया था कि आप एक्स की जगह ए बी सी डी कुछ भी ले सकते हो, मैंने यहाँ पे एक्स लिया है, ठीक है। तो एक्स पेंसिल्स को उसने बेचा है, ये हमने मान लिया, ठीक है। तो अब पेंसिल का पे होता है हमें लॉस, तो कितने, अगर एक्स पेंसिल्स पे कितना लॉस होगा अगर एक पेंसिल पे फोर्टी अपॉन हंड्रेड का होता है, यूनिटरी मेथड मल्टीप्लाई करेंगे हम इसमें, तो forty upon hundred into x, मतलब फोर्टी एक्स अपॉन हंड्रेड। आप चाहो तो इसमें कैंसिल भी कर सकते हो, जीरो से जीरो यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा आपका, और टू का टेबल में टू टू ज़ा फोर होता है एंड टू फाइव ज़ा टेन होता है, तो हमारा टू एक्स अपॉन फाइव आ जाएगा यहाँ पर लॉस। ये हमें लॉस हुआ है पेंसिल्स का।
अब उसने हमें बताया कि इन टोटल उसे फाइव रुपीज का लॉस हुआ है, मतलब टोटल जो हमारा इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करके आंसर आ रहा है वो आना चाहिए फाइव रुपीज का लॉस। क्योंकि यहाँ पे लॉस है तो आपका ये टू एक्स अपॉन फाइव तो माइनस का हो जाएगा, क्योंकि जहां पे भी लॉस होता है हम नेगेटिव साइन लगा देते हैं। और प्रॉफिट हमारे को हुआ है प्लस फोर्टी फाइव रुपीज का, तो फोर्टी फाइव हमारा प्लस साइन का होगा। और क्योंकि इन दोनों को ऐड करके हमारा टोटल आंसर जो है वो आया है हमारा फाइव, तो यहाँ पर हमने उसे ऐड करके कर दिया है फाइव। फाइव को आप सिंपली नहीं लिख सकते क्योंकि यहाँ पे लॉस दे रखा है फाइव में, तो आपको कौन सा साइन यहाँ पे लगाना है, नेगेटिव साइन। तो ये हमारी आ गई फाइनल इक्वेशन। अब इसको सॉल्व कैसे करोगे, तो यहाँ पर हमारा हो गया minus two x upon five plus forty five is equal to minus five. ये इक्वेशन मैंने यहाँ पे कॉपी करके लिख दिया है। अब सबसे पहले हम इस फोर्टी फाइव को इधर की साइड लेकर जाएंगे। तो जब भी हम इक्वल टू की दूसरी साइड कोई भी वैल्यू लेकर जाते हैं तो उसका साइन जो होता है वो चेंज हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे टू एक्स माइनस फाइव तो माइनस का ही रहेगा, ये जो हमारा प्लस का साइन है ये इधर जाके माइनस का हो जाएगा, तो हो जाएगा minus five minus forty five. अब ये हमारा, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ना, minus five plus minus forty five. तो सिंपल जैसे Integers में आप एडिशन करते हो वही आप परफॉर्म कर दोगे यहाँ पे। तो ये हो जाएगा, इन दोनों को आप ऐड करोगे तो माइनस फिफ्टी आ जाएगा आपका। अब दोनों साइड आपके पास एक माइनस का साइन है, ये भी एक माइनस का है और ये भी एक माइनस का है। तो जब इक्वल टू के दोनों साइड सेम साइन होता है तो हम उसको कैंसिल कर सकते हैं। तो दोनों को हम कैंसिल कर देंगे, दोनों माइनस कैंसिल हो जाएंगे आपके। ओके, तो यहाँ पे आ गया आपके पास two x upon five is equal to fifty. अब जो वैल्यू अपॉन में है उसको ऊपर की साइड ले जाके मल्टीप्लाई कर दो, तो two x is equal to fifty into five means two five zero, two fifty. और फिर आप इसको टू से डिवाइड कर दोगे तो क्या आ जाएगा आपका आंसर, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर एंड टेन आपका बचेगा टेन, तो दिस विल बी वन ट्वेंटी फाइव। तो आपने वन ट्वेंटी फाइव पेंसिल्स सेल करी है, तब जाके आपको फाइव रुपीज का लॉस हुआ है इन टोटल। ओके, एक बार मैं फिर से आपको ये समझाती हूँ क्योंकि थोड़ा मुश्किल है। तो सबसे पहले हमने क्या करा, क्वेश्चन को नोट डाउन करा है। एक पेन पे हमें प्रॉफिट होता है वन रुपी का और एक पेंसिल पे हमें लॉस होता है फोर्टी पैसे का। फोर्टी पैसे को हमने रुपीज में कन्वर्ट करा है, फोर्टी अपॉन हंड्रेड, क्योंकि एक रुपी में हंड्रेड पैसे होते हैं।
उसके बाद हमने टोटल पेन्स का प्रॉफिट निकाला कि कितना प्रॉफिट होगा अगर हम 45 पेन सेल करेंगे तो, क्योंकि हमें क्वेश्चन में 45 पेन्स दे रखे थे। तो 45 इंटू वन, तो हमारा 45 रुपीस का प्रॉफिट हो गया यहाँ पर। अब हमने फिर लेट करा कि हमने एक्स पेंसिल्स बेची हैं, क्योंकि हमें नहीं पता हमने कितनी बेची है, हमें वो निकालना है, तो हमने यहाँ पे उसको एक्स ले लिया है। तो लॉस कितना होगा एक्स पेंसिल्स बेचने के ऊपर, एक पेंसिल पे जितना लॉस होता है उसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम। तो हमने 40 अपॉन हंड्रेड को एक्स के साथ मल्टीप्लाई करा, उसके बाद हमने ये जीरोस को कैंसिल कर दिया और ओवरऑल सिंप्लीफाई करके हमारा यहाँ पे आ गया टू एक्स अपॉन फाइव, और ये है हमारा लॉस। तो लॉस जब भी होता है तो हम क्या करते हैं, नेगेटिव साइन लगाते हैं, और प्रॉफिट जहां पे भी होता है वहां हम पॉजिटिव साइन लगाते हैं। तो उन दोनों को ऐड करके हमें क्वेश्चन में गिवन था कि टोटल हमें रुपीज फाइव का लॉस हुआ है। तो यहाँ पे फाइव के पहले आ गया हमारा नेगेटिव साइन बिकॉज हमें लॉस हुआ है यहाँ पे। उसके बाद ये मैंने इक्वेशन को सॉल्व करा है। इक्वेशन को कैसे सॉल्व करते हैं, सबसे पहले जो भी हमारे नंबर्स हैं उनको एक साइड कर लेंगे। तो हमने 45 को इक्वल टू के दूसरी साइड लेकर गए, दूसरी साइड ले जाने पर ये साइन जो हमारा होता है उस नंबर का वो चेंज हो जाएगा। तो 45 का साइन चेंज हो गया आपका, यहाँ पे नेगेटिव साइन आ गया। इसके बाद हमने एडी-, जैसे हम एडिशन परफॉर्म करते हैं Integers में, वो हमने यहाँ पे परफॉर्म कर लिया। फिर इन दोनों को इक्वल हमने रखा, तो हमने देखा कि टू एक्स अपॉन फाइव के पास भी एक नेगेटिव साइन है और 50 के पास भी एक नेगेटिव साइन है, तो दोनों नेगेटिव साइन को हमने कैंसिल कर दिया है। और फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करा हमने जो डिनोमिनेटर में था हमारे पास, और फिर उसके बाद हमने डिवाइड करके सॉल्व कर दिया, तो हमारा आंसर आ गया है 125 pencils. So now coming to the sixth question. Question थोड़ा बड़ा है लेकिन इतना डिफिकल्ट नहीं है, तो थोड़ा समझेंगे तो आ जाएगा, तो डरना मत, कभी वीडियो छोड़ के भाग जाओ इतना बड़ा क्वेश्चन देख के, पूरी वीडियो देखनी है। ऐसे बड़े-बड़े क्वेश्चन से डरना नहीं है, उनको क्रैक करना है। Okay, in a class test containing 20 questions, 4 marks are given for each correct answer. तो 4 मार्क्स मिलते हैं करेक्ट आंसर के, and minus two marks are given for each wrong answer. Minus two मिलता है रॉन्ग आंसर के लिए। Deepak attempts all the questions and 12 of his answers are correct. हमारे दीपक ने कितने questions अटेम्प्ट करे हैं? 12। सॉरी, उसने ऑल questions अटेम्प्ट करे हैं, बट सही कितने हुए? 12। मतलब गलत कितने हुए? 20 क्वेश्चन में से 12 माइनस करोगे तो कितने गलत हुए? 8 questions गलत हुए हैं। तो how many marks did he score?
बहुत ही प्रैक्टिकल क्वेश्चन है ये, क्योंकि आप जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हो ना उसमें भी ऐसे ही होता है, कुछ नेगेटिव मार्किंग होती है, कुछ पॉजिटिव मार्किंग होती है, तो फिर उनका कॉम्बिनेशन निकल के आपका आंसर आता है। तो बस यहीं पे आपको थोड़ा प्रैक्टिकलिटी से सोच के देखना है। तो हमने सबसे पहले लिख लिया कि करेक्ट के लिए मिलेंगे हमें प्लस फोर और रॉन्ग के लिए हमें मिलेंगे माइनस टू। अब दीपक ने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करे थे? सारे क्वेश्चन उसने अटेम्प्ट करे थे, सही कितने हुए? ट्वेल्व। तो दीपक के करेक्ट आंसर्स का स्कोर कितना हो गया बताओ? ट्वेल्व उसके सही हुए थे ना, और कितना मिलता है एक सही होने पे? फोर। तो उसके फोर्टी एट मार्क्स आ गए सही हो, सही क्वेश्चंस के। लेकिन अभी रॉन्ग आंसर्स भी हैं, उनका भी हमें माइनस करना है। तो रॉन्ग उसके कितने होंगे? रॉन्ग होंगे उसके ट्वेंटी माइनस ट्वेल्व, मतलब एट। एट क्वेश्चंस उसके रॉन्ग है, तो उसके रॉन्ग आंसर का स्कोर कितना होगा? हम मल्टीप्लाई कर देंगे इसको किससे? माइनस टू से, क्योंकि रॉन्ग है और हमें पहले भी गिवन ही है क्वेश्चन में कि वो नेगेटिव है। तो एट इंटू माइनस टू, तो मल्टीप्लाई में क्या होता है माइनस का रूल? पहले नॉर्मल मल्टीप्लाई करो और अगर साइन डिफरेंट है तो माइनस का साइन लगा दो। तो eight into two sixteen, minus sixteen marks उसके रॉन्ग आंसर्स के हो गए। तो अब उसका टोटल स्कोर क्या होगा? दोनों को ऐड कर दो। अब तो हमने निकाल ही लिया, उसने सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करे थे, करेक्ट का यहाँ निकाल लिया, रॉन्ग का यहाँ निकाल लिया, तो इन दोनों को ऐड कर दो। तो forty eight plus minus sixteen, तो इन दोनों को पहले माइनस कर लोगे और जो भी बड़ा नंबर है उसका साइन लगेगा, तो बड़ा नंबर यहाँ पे फोर्टी एट है, तो प्लस का तो आपका आंसर में साइन आएगा, और फोर्टी एट में से सिक्सटीन अगर माइनस करेंगे तो थर्टी टू मार्क्स आ गए आंसर। ओके, या एक बार मैं और आपको थोड़ा ब्रीफ में बता देती हूँ जिसको समझ नहीं आए फिर से ध्यान दो। सबसे पहले करेक्ट आंसर्स पे मिलते हैं हमें प्लस फोर, रॉन्ग आंसर पे मिलता है माइनस टू। करेक्ट आंसर्स कितने करे थे उसने करेक्ट अटेम्प्ट? ट्वेल्व, तो मल्टीप्लाई करके हमने कर दिया यहाँ पे फोर्टी एट मार्क्स। फिर रॉन्ग हमारे कितने थे? टोटल माइनस जितने उसने करेक्ट अटेम्प्ट करे, तो ट्वेंटी माइनस ट्वेल्व यानी एट क्वेश्चंस उसके रॉन्गली अटेम्प्टेड थे, तो रॉन्ग आंसर का स्कोर आ गया एट इंटू माइनस टू, क्योंकि हमें क्वेश्चन में गिवन है कि माइनस टू मार्क्स मिलेंगे उसके। तो ये हो गया हमारा माइनस सिक्सटीन। फिर इन दोनों को हमने ऐड कर दिया है and this is thirty two marks. Okay, On a certain day, the temperature changed at the rate of minus 2 degree Fahrenheit per hour. After how many hours will the temperature fall minus 14 degree Fahrenheit? तो अब यहाँ पर हमें क्या दे रखा है कि हमारा एक सर्टेन डे रेट क्या होता है? रेट होता है हर घंटे कुछ पर्टिकुलर अमाउंट कम होना या ज्यादा होना। तो यहाँ पर रेट है हमारा माइनस टू डिग्री फ़ारेनहाइट, मतलब हर घंटे दो डिग्री फ़ारेनहाइट आपका टेम्परेचर कम होता जा रहा है। लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर एक बजे दोपहर में आपका टेम्परेचर है ट्वेंटी डिग्री फ़ारेनहाइट, ओके, तो दो बजे वो टेम्परेचर आपका हो जाएगा ट्वेंटी वन डिग्री फ़ारेनहाइट, फिर तीन बजे हो जाएगा वो नाइनटीन डिग्री फ़ारेनहाइट। ऐसे वो कम होता जा रहा है क्योंकि यहाँ पे माइनस का साइन लगा हुआ है, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि कितने घंटे बाद माइनस फोर्टीन डिग्री फ़ारेनहाइट आपका टेम्परेचर कम हो जाएगा। इस क्वेश्चन को आप नॉर्मल जो आपकी डिवीजन प्रॉब्लम्स होती हैं या यूनिटरी मेथड प्रॉब्लम्स होती हैं उनकी तरह सोच के देखो कि आपका पंद्रह मैंगोज का रेट जो है वो सपोज टू हंड्रेड रुपीज है, तो आपका वन मैंगो का रेट क्या होगा। इस तरीके के जो क्वेश्चंस होते हैं उस तरीके से आप इसको सोच के देखो। यहाँ पे हमसे क्या पूछा है, एक का आपको बता रखा है कि इतने रेट पर आपका टेम्परेचर गिरता जा रहा है और आपको बताना कि फाइनल हमारा इतना कितने आवर्स बाद गिरेगा। तो एक आवर में कितना गिर रहा है आपका, माइनस टू डिग्री फ़ारेनहाइट। तो हमसे पूछा है कि फोर्टीन डिग्री फ़ारेनहाइट कब होगा, मतलब एक घंटे में माइनस टू है तो दो घंटे में माइनस फोर हो जाएगा, तीन घंटे में माइनस फाइव हो जाएगा। इस तरीके से आप अगर इसे करके देखोगे तो बहुत लंबा हो जाएगा, काफी टाइम कैलकुलेट करने के लिए करना पड़ेगा। तो उसकी जगह अगर हम डिवीजन ऑपरेशन को यहाँ पे यूज करें तो ये क्वेश्चन काफी सिंपल हो सकता है, क्योंकि हमें फाइनली कितना लाना है, माइनस फोर्टीन डिग्री फ़ारेनहाइट, और रेट यहाँ पे गिवन है। रेट मतलब कि कितने रेट, कितने बार बार हर घंटे वो कितना गिर रहा है, और घंटे आपको निकालने हैं। तो अगर आप माइनस फोर्टीन डिग्री फ़ारेनहाइट को माइनस टू डिग्री फ़ारेनहाइट से डिवाइड करोगे तो आपके पास जो आंसर आएगा वो आवर्स में आएगा, क्योंकि ये है पर आवर, मतलब डिग्री फ़ारेनहाइट पर आवर में है ये। तो फ़ारेनहाइट को तो हमने यहाँ पे कैंसिल कर लिया है, तो जो हमारा आंसर आएगा वो आएगा कितने आवर्स में हमारा टेम्परेचर जो है वो इतना कम हुआ है। तो इसको आप साइन जो है वो तो कैंसिल हो जाएगा दोनों का, क्योंकि दोनों सेम साइन के होते हैं, तो हमारा क्वेश्चन जो आता है वो प्लस साइन का आएगा। और यहाँ पे टू को से डिवाइड करोगे आप फोर्टीन को तो आपका आ जाएगा सेवन। तो मतलब सेवन आवर्स में हमारा जो टेम्परेचर है वो फोर्टीन डिग्री फ़ारेनहाइट कम हो जाएगा। तो आई होप आपको जो भी मैंने Word Problems बताई हैं वो समझ आई होंगी। और अब आप देख रहे होगे कि हमारे पुराने वीडियो से हमारा लेवल अप होता जा रहा है, क्योंकि अब हम धीरे-धीरे थोड़े डिफिकल्ट टॉपिक्स की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। तो प्लीज़ रेगुलरली इस चैनल को फॉलो करो, सारी अपडेट्स को ध्यान से रखो, जब भी वीडियो आए उसे देखो, जिससे कि आपका कंसेप्ट स्टेप वाइज आगे बढ़ता जाए। ओके, और कोई भी अपडेट मिस ना हो उसके लिए हर बार की तरह भाई मैं बोलती ही हूँ, सब्सक्राइब कर लो, आपका ही फायदा है, जल्दी से कर लो। और अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक करना, क्योंकि मेरे को तो मोटिवेशन मिलता है कि हाँ भाई इतने लोगों को मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है और समझ भी आ रही है मेरी बातें। प्लस अपने सारे फ्रेंड्स को शेयर कर देना, किसी का भी ऐसा ना हो कि Integers का कोई कंसेप्ट वीक रह जाए। ओके, तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग। तब तक के लिए बाय।